नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि हम अपना स्कॉलरशिप कैसे चेक करेंगे, ठीक ना। स्कॉलरशिप जो हम इलेवन, ट्वेल्व या फिर ग्रेजुएशन या फिर आप पीजी पीएचडी डाले हैं तो स्कॉलरशिप कहाँ से चेक करें कि मेरा स्कॉलरशिप आया या नहीं आया या फिर कहाँ पे है या फिर पेंडिंग है। तो उस, उसके लिए सबसे पहले आपको गूगल खोलना है या फिर कोई भी ब्राउज़र एक खोल लेना है, गूगल क्रोम या फिर कोई भी ब्राउज़र खोल लीजिए, ठीक ना। तो चलिए मैं यहाँ पे गूगल खोलता हूँ। तो ये मैंने खोल लिया। उसके बाद अपने स्टेट का आपको साइट यहाँ पे सर्च करना है, ठीक ना। तो मेरे स्टेट का साइट है ई कल्याण, और सबका स्टेट का साइट ओपन करने के बाद सेम प्रोसेस जो मैं अभी करने जा रहा हूँ वो आपको करना है, ठीक ना, आपका दिख जाएगा। तो चलिए सबसे पहले स्टेट का आ जाएगा, उसके बाद आपके सामने आ जाएगा स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन। जी हाँ, स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो मैं स्टूडेंट लॉगिन का जो ये ऑप्शन है यहाँ पे हमें क्लिक कर देता हूँ। तो आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा, नया पेज खुल जाएगा। तो चलिए ये पेज ओपन होगा, उसके बाद क्या करना है, देखिए उसके बाद यहाँ पे आपको बहुत से ये ऑप्शन देगा कि आप नाम से और पासवर्ड से अपना जो एप्लीकेशन उसे चेक करना चाहते हैं या फिर ईमेल से या फिर मोबाइल नंबर से। तो मैं सिंपली नाम से करना चाहता हूँ, तो आपको यहाँ पे जो तीन ऑप्शन दे रहे हैं इसमें से क्लिक करना होगा किसी भी पॉइंट पे, ठीक ना, जिससे आप सर्च करना चाहते हैं। आप ईमेल से भी कर सकते हैं और मोबाइल से भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे अपना नाम से ही करूँगा और पासवर्ड से। तो मैं अपना नाम यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, ठीक ना। तो जल्दी से मैं अपना नाम सर्च कर ले रहा हूँ। ये मैंने अपना नाम सर्च कर लिया है और यहाँ पे मैं अपना पासवर्ड दे दे रहा हूँ। तो चलिए मैं अपना पासवर्ड दे दिया, पासवर्ड भी दे रहा हूँ, ठीक ना। तो पासवर्ड को मैं आप लोग के साथ थोड़ा शो नहीं कर सकता, इसके लिए चलिए शो कर देते हैं, कोई बात नहीं, ठीक। उसके बाद हम अपना पासवर्ड दे रहे हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल लेता हूँ। पासवर्ड डाल लिया, उसके बाद आपको ये कैप्चा जो दिख रहा है, ये कैप्चा को आपको फिल करना है। यहाँ पे जितने नंबर दिख रहे हैं उसको टाइप कर देना है, seven seven six one eight seven, ठीक ना। उसके बाद यहाँ पे एक साइन इन का ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, इस साइन इन पे क्लिक कर देना है। तो साइन इन पे क्लिक कर देने के बाद आपका एक नया पेज ओपन होगा। तो ये बोल रहा है कि enter login password length minimum eight, तो मेरा पासवर्ड गलत है। चलिए मैं पासवर्ड और एक बार चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हम डाल लेते हैं पासवर्ड अपना।
ठीक, तो पासवर्ड आपको याद होगा तो जल्दी ओपन हो जाएगा, और नहीं तो आप ईमेल आईडी से भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको ये न्यू पेज ओपन हो गया, देख सकते हैं यहाँ पे मेरा नाम आ गया है सागर साहब, फादर नेम आ जाएगा, ठीक ना, और date of birth, mobile number सभी आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, नीचे में आना है और नीचे में आने के बाद आपको एक दिख रहा होगा एप्लीकेशन स्टेटस, यहाँ पे दिख रहा होगा एप्लीकेशन स्टेटस। मैं आपको थोड़ा जूम कर देता हूँ। जी हाँ, एप्लीकेशन स्टेटस ये जो दिख रहा है इसको आपको क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर दिया इसको। इसके बाद ये हमको मेरे पेज पे ले जाएगा। ठीक, अब यहाँ पे तो भाई कुछ नहीं दिख रहा है, ये मत सोचिएगा कि कुछ नहीं दिख रहा है। देखिए यहाँ पे अकेडमिक ईयर लिखा हुआ दिख रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और जिस ईयर तक आप डाले हैं उस ईयर में देख सकते हैं। तो पहले मैं अपना प्रीवियस ईयर का दिखा लेता हूँ। तो मैंने 2017-18 में भी अप्लाई किया था, तो उसका मैं पहले दिखा दे रहा हूँ, उसके बाद इस सब चीज़ों में चलेंगे। देखिए प्रीवियस ईयर में क्या होता है, इसे मैंने डाला था तो यहाँ पे मेरा सभी कुछ हो गया था अप्रूव्ड। देखिए फाइनल अप्रूव्ड होता है ए ऑफिसर, ठीक ना, डी ए उसके बाद ए हो जाएगा, तो आपके अकाउंट में आना ही आना है स्कॉलरशिप। तो देखिए मेरा बैंक आ गया था, अकाउंट नंबर ये मेरा, उसके बाद क्रेडिट किया गया था मेरा यहाँ पे चौवालीस सौ सत्तर रुपया, और कब डेट दिया गया तेईस दस को यहाँ पे यहाँ पे मेरा अप्लाई हो गया था। ठीक, तो ये होगी हमारी पहली बात। अब चलिए हम दिखाते हैं कि जो प्रेजेंट होता है उसका, तो दो हम मैंने अठारह उन्नीस में भी डाला था तो इसका भी आ गया था मेरा, तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे मेरा आ गया था सोलह सात को, ठीक ना, और अकाउंट नंबर दे दिया, और यहाँ पे जो बैलेंस डालते हैं वो चौवन सौ पच्चीस रुपये डालते हैं। उसके बाद मेरा जो लास्ट ईयर 2019-20 अभी चल रहा है प्रेजेंट में, इसमें भी मेरा फाइनल अप्रूव्ड हो गया है ए ऑफिसर, जबकि मेरा कुछ गलत था कि मैंने पिन कोड जो डाला था वो गलत डाल दिया था वन डिजिट। तो देखिए मेरा फाइनल अप्रूव्ड ए ऑफिसर दे दिया है। इसके बाद ये छठे या सातवें महीने में शायद जो स्कॉलरशिप होता है वो भी डाल दे। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि एक कहाँ तक मेरा पहुँचा। तो यहाँ पे देख रहे हैं ए ए ऑफिसर अप्रूव्ड हो चुका है। इसके बाद ए ऑफिसर अप्रूव्ड होने के बाद आपका पैसा अकाउंट में आना ही आना है, उसके लिए टेंशन ना लें। और यहाँ से आप अपना जो डॉक्यूमेंट्स होता है उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको डॉक्यूमेंट्स डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। तो ये मेरा फ़ोटो है, तो इसको मैं यहाँ से दबा के रखूँगा थोड़ा देर प्रेस करके, तो ये मुझे डाउनलोड करने का ऑप्शन दे दे रहा है। यहाँ पे आपको दबा के रखना है, तो अंगुली को थोड़ा सा ऐसा प्रेस करना है। तो चलिए मैं आपको डाउनलोड करके दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ से आप मैंने प्रेस कर लिया, उसके बाद डाउनलोड इमेज का ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ से आप डाउनलोड इमेज करके देख सकते हैं, अपना फ़ोटो आपका गैलरी में चला जाएगा।
तो ये भी एक है कि अगर आपका फ़ोटो नहीं है, किसी को देना है तुरंत, तो आप यहाँ से खोल के दे सकते हैं। तो दोस्तों ये सब थोड़ी बेसिक चीज़ें हैं, आपको जाननी चाहिए। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी जान पाएँ और हमारी भी थोड़ी हेल्प कर जाए। तो फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों यहाँ पे जाने से पहले एक बार लॉग आउट कर लीजिएगा। तो फिर मिलेंगे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।